Good evening to all सभी को नमस्कार प्रणाम Community Health Nursing जिसके अंदर exam pattern multiple choice question Start करते हैं मैंने previous फेले question के बारे में discussion किया था आज multiple choice question के अंदर next portion के अंदर पढ़ते हैं निम्न में से प्रियावन के JV घटक biological components में सामिल है देखेगा इसके अंतर्गत क्या बोला गया है biological component के अंदर क्या-क्या environment के अंदर सामिल है include है इसके अंतरकत जब environment का अंदर आता है तो पेड़ पोदे सुक्सम जीव पशू यह सारे के सारे आते हैं यह क्या है एक biological component है किसका है environment का ठीक है तो इसके अंतरकत बच्चों ए ई जे right आंसर रहेगा दूसरी बात करते हैं यहां पर यह मेरे वाट्षेप नंबर है यह मैंने पीडियेप बच्चों आपको ग्रूप के अंदर भेज दिया है इंट्रेस्टेट केंडिडेट इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं आपका फीडियेप प्राप्त कर सकते हैं कुछ फेमेंट लगेगा जिसके अंदर पेड़ क्लासेज के अंदर आपको इंक्लूड कर दूगा किस टाइम में class होती है किस टाइम में application पे पढ़ाई होगी किस टाइम में YouTube पे होगा तो सारी सारी तमाम जानकारी रहेगी पूरा one year का course रहेगा जिसके अंतरकत systematic तरीके से systematic तरीके से system wise, unit wise आपका study होगा ठीक है? आप देखते हैं सबसे पहले और मैं एक बात और बता देता हूँ आप देखिएगा इसके अंतरकत मैंने आपको मेरे साफ से 300 से एवो कोशन multiple choice question के question solve करवाए हैं जिसके अंदर आपके बहुत सारे question इसके अंदर से आएंगे मैं कहूं कि ये 500 multiple choice का list रहेगा fill in the blanks का 400 या 300 रहेगा इसके मतलब ये हुआ कि एक बार ये यहां से पढ़ने से आपका exam के अंदर यहीं से आएगा बाहर से नहीं आएगा ठीक है अब देखेगा तो first इसका जो answer हो गया वो क्या हो गया A.E.J. correct answer दूसरी बात करें next है निम्न में से प्रयावन के सामाजी घटक जिसको बोलते है social components में सामिल है इसके अंतरकत देखो पेड़, पोदे, सुक्सम, जीव, जन्तु नहीं ये तो क्या हो गया biological components के अंदर आएगा जल, वायू, मृदा, इमार्त, कल, कार, खाने नहीं धूल, धुआ, गैसेज नहीं तो क्या रहेगा सामाजीक, प्रमप्राय, रिती, रिवाज किसके अंदर आएगा social components के अंदर आएगा तो इस प्रकार से बच्चों इसके अंदर कौन सा right answer रहेगा C is a correct answer रहेगा C is a correct answer रहेगा बच्चों इस बात का क्या रखे इरालाल ध्यान रखे next बात करते हैं परदुसित जल के सेवन से होने वाली बीमारी मैंने आपको बताया था a contaminated water परदुसित जल का मतलब हुआ a contaminated water जिसके अंतर का दुसित पानी पीने की वज़े से बहुत सारी बीमारिया होती है various बीमारिया होती है जो आप देखते हैं जब मैंने communicable disease पढ़ाया था उस condition के अंदर मैंने आपको बताया था कि communicable disease जिसके अंदर एक respirative communicable disease जो respiration के थुरू होता है डूसरा है water communicable disease जिसके अंदर contaminated water drink करने की वज़े से होता है डूसरा है vector mode disease जिसके अंदर mosquito bite की होने से disease होती है तो इस प्रकार से ये जो परदूसित जल है एक water communicable disease है परदूसित जल के सेवन से होने वाली बीमारिया कौन सी है देखेगा बच्चों polio हाँ ये होता है डूसरा है cholera ये भी होता है डूसरा है hepatitis A बच्चों होता है वो किसकी वज़े से होता है contaminated water के दोरान और hepatitis B होता है वो blood के अंदर infection contaminated of the blood उसकी वज़े से होता है उसके बारे में अपन बाद में बात करेंगे परदूसित जल की वज़े से polio है hepatitis A है है इसका मतलब D is a correct answer D is a correct answer next बात करते हैं निम्र में से 27 जल का स्रोत है a source of surface water इसके अंदर देखेगा surface water है उसका source क्या है देखो बच्चों आपको नहीं दिख रहा है तो मैं थोड़ा सा अलका सा मोह कर देता हूँ देखेगा इसका आंशर बताईए source of surface water बांद एवाम क्रित्रिम जिले हाँ दूसरा है तालाद दूसरा है नदी नाले तो इसका बच्चों answer right रहेगा D is a correct answer next बात करते हैं next बात के अंदर क्या लिका हुआ है निम्र में से जल परदूशन का स्रोत है गरों से निकला कूडा करकट करकट एवाम मल जल हाँ ये तो है कल कारकानों से निकला हुआ अपसिस्ट पदार्थ हाँ ये भी है उसके बाद में क्रिशी से निकला अपसिस्ट ये भी होता है तो इसके अंदर D is a correct answer D is a correct answer उसके बाद में निम्र में से परदूशन जल के 7 से होने वाली bacterial disease है आपने देखा होगा कि जो disease होती है जिसके अंतरकाज विविन प्रकार के microorganism के द्वारा spread होती है जैसे कि मैं कहूँ कि कई ऐसी बीमारिया जो viral होते है जैसे उमेज को क्या हो गया था Corona हो गया था Corona क्या है एक viral disease है उस प्रकार से मैं कहूँं कि कई ऐसी bacterial disease होती है अरे नहीं होगा कहले टेंचन करगा किया कगण बढ़ाते तो उस प्रकार से मैं कहूँं कई ऐसी bacterial disease होती है कई protozoaparacyt disease होती है fungal disease होती है तो इस प्रकार से निमन मेंसे परदुसी जल से van कै благ authoritarian डिजीज क्या कौन सी होगी टाइफाइड फीवर जैसे टाइफाइड फीवर का केजूटियो और गनिजम साल्मोनेरा टाइफी पोलियो और हेपिटेटिज ए यह वाइरस के द्वारा होता है और नियारडियस इस आमीबियस इस यह भी नहीं होता है तो इस प्रकार से उप्रोग सबी नहीं आएगा इसके अंदर टाइफाइट साल्मोनेरा टाइफी इस इस बैक्ट्रियल डिजीज तो इस प्रकार से ए इस ए करेक्ट आंसर रहेगा नेक्स्ट बात करते हैं कुवों के जल में सुधीकर्ण के उप्योग में लिया जाने वाला राशानिक पदार थे आपने देखा होगा कि आदम जमाना के अंदर पूराने जमाना के अंदर जो गाओं के अंदर जो पानी की टंकिया थी उस टंकियों के अंदर पानी जो पीने को मिलता था उसके अंदर किसका गोल आता था एक दवा मिली हुई आती थी ठीक है ना जिसके अंतरकत देखो क्या लिका हुआ है और वो दवाई क्या करते थी पानी को सुध करने का काम करते थी जिसके अंतरकत आयोडिन नहीं उस पा पाउडर का तो बी इज एक रेक्ट आंसर रहेगा बच्छों बी इज एक रेक्ट आंसर रहेगा इस बात का क्या रखें ध्यान रखें अब नेश्ट बात करते हैं निम्न में से होरोक उफकरण का समद्ध है किसे समद्ध है बताइए इसके अंतरगत होरोक उफकरण होता है जल के सुधिकरण से हां वायू पर्दुशन की रोकताम के लिए नहीं धवनी पर्दुशन की ड्रेसिंग के लिए नहीं अब औरोक उफकरण का समद्ध है जल का सुधिकरण से समद्ध में ठीक है अब उसके औरोक उफकरण क्या होता है उसका डिटेल अपन इस्ट्रुमेंट के अंदर पढ़ेंगे ठीक है अब नेक्स बात करते हैं वायू में सरवादिक मात्रा में पाई जाने वाली गेस है यह तो आप सब जानते हैं दस्वी क्लास का कोशन है जिसके अंतरगत राइट क्या होगा नाइट्रोजन वायू में सरवादिक मात्रा में पाई जाने वाली गेस है जिसके अंतरगत वायू मे कितना परसेंट होती है 21 परसेंट ओजन ये कार्बंडे ओक्साइड होती है वो कितना परसेंट होती है फॉर फरसेंट ठीक है तो इस प्रकार गेसों के बारे में बात करते हैं सरवादिक मातरा में पाई जाती है वो नाइट्रोजन गेस पाई जाती है एन्वारमेंट के अंत सामिल है उसके बाद में निस्पंदन ये भी सामिल है कलोरी नी करण ये भी सामिल है और जोनी करण का इसमें यहां पर कोई रोल नहीं है बच्चों बड़े पेमाने पर जल को सुधी करण करने के लिए तो इसके अंतरगत बच्चों डी ये जे करेक्ट आंसर रहेगा कौन सा अंसर रहेगा डी ये जे करेक्ट आंसर रहेगा इसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं एसीड रेन से आप क्या समझते हैं एसीड का मतलब होता है एसीड अमल अमलियता वर्षा के जल की पी एस का सेवन से कम हो जाना Acid condition के अंदर क्या होगा Acid Rain Rain का मतलब होता है वर्षा Acid का मतलब होता है अमल तो वर्षा के जल में PS का 7 से कम होना दूसरे है वर्षा के जल का PS का 5.6 से कम हो जाना आका से Hydro-Cloric अमल की Rain होना आका से Sulfuric अमल की वर्षा होना नहीं ठीक है अब बच्चों इसके अंदर Hydro-Cloric अमल की Rain नहीं होती है Sulfuric अमल की Rain नहीं होती है इसके अंतरकत जो Acid Rain मैंने आपको बताया था कि एक PS level माना जाता है 7.0 से यदि 7 से कम होगा वो Acidic परकरती होगी और और उसके बाद में 7 से जादा है तो उसके Alkaline condition हो जाएगी तो Ac condition के अंदर इसके अंदर B बच्चों इस राइट कांसर रहेगा क्यूंकि PS level कितनी है 5.6 है और 7 इज नीट्रल पार्ट ओफ ठीक है ना तो इस प्रकार से ये नीट्रल है ये Acidic परकरती है तो जो रेन हो रही है वर्षा के जल की PS का 5.6 से कम हो जाना क्या कहलाता है Acid Rain कहलाता है जब बारिस होती है जब बारिस होने के बाद में तलाब में पानी भरता है जब पानी भरा जाता है तो Ac condition के अंदर उसकी PS को देखते हैं तो PS below the 7 रहेगा मतलब यहां पर indicate किया हुआ है कि 5.6 रहता है तो क्या है यह Acid Rain है बोलेंगे अब जो पानी था उसके अंदर Acid ज़्यादा था अमली यह वर्षा हुई है निम्न में से घर में निकलने वाला कुडा करकट का निस्तारान किस वीजी से किया जाता है अब जितने भी कुडा करकट होता है कर्चरा होता है उसको जलाना हां दूसरा है पार्टना हां कमपोस्टिंग हां उसके बाद में उपरुप सभी हां ठीक है ने डी इजे करेक्ट आज़्यादा अब पार्टना का मतलब यह हुआ कि एक जमीन से गढ़डा को बनाया थे सद। न उसके अंदर सारा डिस्क डॉल्ड आ कि कमपोस्टिंग का मतलब होता है जो कच्रा है उसका खाथ बना दिया और कि इसमें डाल दिया खेत में डाल दिया जिसकी वज़े से मूली है ना या कई प्रकार के से फूल है उसके अंदर फूल फती है सब्जिया है उसमें डाल दिया जिसकी वज़े से क्या होगा खाज से अच्छी सब्जिया बनती है और जला देते हैं तो इस प्रकार से डी जे करेक्ट आंसर रहेगा प्रयावर्ण के प्रयावर्णिये सवस्ता कमिटी द्वारा रिकॉमेंडेट घर के माप दन्डों में सामिल है अब ठीक है और भी कट रहा है प्रयावर्णिये सवस्ता की कमिटी के द्वारा रिकॉमेंडेट घर में माप दन्डों में सामिल है घर का निर्मान ऐसी जगे पर किया जाना चाहिए जो सड़क से उंचाई पर हो ताकि वर्षा का जल घरों में नहीं गुछे बिल्कुल सही है कई ऐसी घर आपना देखा होगा घर नीचे है रोड उपर है उल्टा हो गया ये नहीं होना चाहिए तो ये तो सही है दूसरा है सट की उंचाई 10 फिट या इसे अधिक होनी चाहिए ये भी जरूरी है गर का जो उंचाई होती है वो 10 फिट होती है उसके बाद में घर के सदिशों की संक्या के अनिशार प्रयाप्त संक्या में सनान घर सोचाले आदी होने चाहिए ये भी जरूरी है तो उपरयोग सबी डी जे करेक्टर आंसर निम्न में चे मचर द्वारा ट्रांस्पिट होने वाली है कौनकों चे मॉस्कुटो द्वारा जो डी जी होती है जिसे मलेरिया मॉस्कुटो के द्वारा होगा फाइलेरिया मॉस्कुटो के द्वारा होगा डेंगू फीवर मलेरि अब इसके अंदर समधाने की कोई जरूरी नहीं है धना दान अपने कोशन को करना है अब नेक्स्ट बात करते हैं देखो बच्चों इसके अंदर क्या राहिटे बच्चों बताईए केंदर ये परदुशन नियंतर बोर्ट CPCB की इस्तापना वर्ष कब हुई इसके अंदर का इसके अंदर A is a correct answer डूसरा है केंदर ये परदुशन नियंतर बोर्ट द्वारा संपादित की जाने वाली गतियां होती है चल और वायू की गुर्वता को बनाए रखना येस परदुशित नियंतर के चेतर में स्वेस्तिक संग्टों को प्रोसान देना येस प्रयावन सलेक्षन के समझ में जन समुदाय में जागरूता उत्पन करना ये भी सही है तो इसके अंतर का D is a correct answer रहेगा कौन सांसर रहेगा D is a correct answer रहेगा नेक्स्ट बात करते हैं नीम्न में से प्रयावन से एंवार्मेंटल हेल्थ के उन्यें में helpful संक्टन है एंवार्मेंट को healthy बनाना के अंधरिया परदुशन नियंतरन बोर्र тора ये राष्ट्य गंगानादी बेशिन प्रादिकरं ये तो इस प्रकार से इसके अंदर D.E.J. क्रेक्ट आंस्वर रहेगा जल परदुशन की रोकताम अधिनियम कब पारित हुआ था इसके अंतरकर पारित हुआ था जल परदुशन की रोकताम गोई थी 1974 के अंदर 1974 के अंदर D.E.J. क्रेक्ट आंस्वर उसके बाज में इस्तानिय लेवल पर नगरिये और ग्रामिन संस्ताओं द्वारा परयावरन स्वास्ते के उन्यन हेतों संपाजित की जाने वाली गतिविदिया हैं वरक्सार ओपन को बढ़ावा बिल्कुल सही गरों में निकले कुड़ा करकट और मल जल का उप्रुग निस्तान सुनिसित करना यातायात के सादने कल कार खानों दवारा होने वाली परदुशन की रोकताम है तो लिया है उसके बाद में पुछ इस तर के अधिकारियों दुवारा अपने से निम्ल लेवल के अधिकारियों या करमशारियों को की और किये जाना वाला कम्यूनिकेशन होता है इसका कौन सा राइट है इसके अंदर का क्या लिका हुआ है जो हायर ऑथरिटी वाले होते हैं जो ऑफिसर फरसन होते हैं वो उन से निशे ऑफिसर से निशे रेंक वाले लोगों को जो उनके अंदर में होते हैं उनको जो दिया किया जाना उसके बीच में किया जाने वाला कम्यूनिकेशन होता है वो होता है अदो मुखी कम्यूनिकेशन ठीक है तो इसके अंदर और एक कुछ और टोपिक रहेगा तो एक तीन से टोपिक रहे हैं वो मैं आपको फड़ा दूँगा ठीक है कम्यूनिकेशन के बारे में बहुत इंपोर्टेंट है कम्यूनिकेशन क्या होता है कितने परकार के होते हैं कौन-कौन से टाइपस होते हैं किस प्रकार से कम्युनिकेशन किया जाता है, क्या उसका चैनल रहता है, तो सारी बाते उसके अंदर पढ़ेंगे, ठीक है, दूसरा है, निम्र में से असत्यकतन है, कौन सा असत्यकतन है बच्चों, इसका राइट क्या है, इसके अंदर असत्यकतन के अंदर क्या है, शाब्दिक्स कम्यूनिकेशन की तुलना में अस साब्दिक कम्यूनिकेशन ससाई से अधिक नज़िक होता है येस दूसरा होता है अस साब्दिक कम्यूनिकेशन की तुलना में साब्दिक कम्यूनिकेशन ससाई की और अधिक नज़र आता है नहीं पर्ट्यूतर देना और लेना परभावी कम्यून्यूकेशन का एक मैथोफून गटक है हाँ विभीन भावनात्मक कारक संप्रेशन की प्रक्रिया को बादिर करते है ये भी सही है तो इस प्रकार से इसके अंदर जो कतन गलत है वो क्या है बीजे करेक्ट आंसर रहेगा इसके अंदर राइट क्या रहेगा बीजे करेक्ट आंसर रहेगा नेक्स्ट कमिनिकेशन की प्रक्रिया में संदेश से क्या तात्प्रे है बताओ अब देखिएगा मैं कहूं की संदेश का मतलब होता है मैसेज सेंडर के पास मौजूद इनफॉर्मेशन विचार अथवा राय जिने की अन्य वेक्टियों तक पहुंचाना चाता है जैसे कि मेरे को किसी को बुलाना है मैंने लिख दिया जो मेसेज है मैं हूँ सेंडर भेजने वाला है सेंडर मेरे दिमाग के अंदर क्या है मैंने क्या किया है वो मैं किसको भेज रहा हूँ है ना वो क्या होता है मेसेज होता है तो सेंडर के पास मौजूद इनफॉर्मेशन विच्छार अथवा राय जीने वो अन्य वेक्टियों तक पहुंचाना चाता है क्या कहलाता है मेसेज कहलाता है ठीक है ना तो इसके अंतरकर एई- कैनल हो गया कौन से मार्ग से कौन से माध्यम से जैसे आप न देखा होगा इस्टाग्राम पर आजकल इस्टाग्राम का फेशन बढ़ गया है जिसका माध्य में सोशियल मीडिया है वो बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है ठीक है तो ऐसी के अंदर ऐसी केंदिशन के इस प्रकार से कोई भी वेक्ति है अपनी बात पहुंचाने के लिए उप्योग में किया जाने वाला मार्ग ये हो गया चैनल दूसरा है सेंडर द्वारा रिसीवर की और भेजे गई विचार सूसनाओं के जबाव में प्राप्त करता द्वारा वापस प्रिसक की और भेजी गई सूसना अत्वा विचार ये क्या हो गया फीडबेक हो गया Communication की प्रकरिया में परभावी बनाने के लिए उपयोग में लिये जाने वाले उफ करण तो ये तो हो गया बच्चो feedback ये हो गया चैनल कौनसा माध्यम है उसके बाद में ये हो गया message ठीक है बच्चो next बात करते हैं निमन मेंसे ऐसा कौनसा कारक जो Communication प्रकरिया को बादित नहीं करता है message को समझ में आने योगे नहीं होना ये तो बादित करता है संदेश का रूचिकर होना ये नहीं करता है इंट्रेस्ट वाला होगा जैसे मैंने लिखा हाई सामने वाला पार्टी ने क्या जबाब दिया है लो है ना उसके बाद में कुछ बोला कि और कोई इंट्रेस्टेड मेसेज भेजा उसका जबाब आया ठीक है ना तो इस प्रकार से बोषित वाला नहीं होना चाहिए बोरिंग वाला नहीं होना चाहिए तो ये तो क्या करता है एक बादित नहीं करता है तो इसके अंदर भी जे correct answer रहेगा प्रेसक में भावनत्म कारक जैसे प्रोद भैज चिंता इर्श आधी की उपस्तती ये तो बादिद करता है अतेदिक ठंड या गर्मी की उपस्तती ये भी क्या करता है बादिद करता है उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं निम्न में से कम्यूनिकेशन के सिदान्त में सामिल नहीं है बच्चों क्या के दोरान sender और receiver दोनों की भासा का उपयोग करना चाहिए जो कि एक दूसरे को आसानी से समझ सके ये जरूरी है ये सही है दूसरी बात करते हैं communication के दोरान तक्निकी सब्दों का उपयोग अधिक अधिक मात्रा में करना चाहिए बिल्कुल नहीं करना चाहिए यह सामिल नहीं है भेजा गया संदेश रूची कर और प्राप्ट करता कि आफसेक्ता के अनुसार होना चाहिए यह भी जरूरी है communication के दोरान feedback आपसे ग्रूफ से देना चाहिए ये भी है ठीक है तो इसके अंतरगत बच्चों भी जे correct answer रहेगा ये सामिल नहीं है ठीक है इस बात का क्या रखना है ध्यान रखना है नेक्स्ट बात करते हैं निम्न में से स्वास्ते शिक्षा के सिदान्त में सामिल है क्या लेका हुआ है health education के जो principles होते हैं उसके अंदर क्या include है उसके बारे में बात करते हैं सबसे पहले इसकी आफसेक्ता अनुसार पुनवर्ती होनी चाहिए ये भी जरूरी है उसके बाद मे सिदान्तों में सामिल है इसकी आफसेक्ता अनुसार पुनवर्ती होनी चाहिए क्या राइट है इसका ये स्रोत्वा के बुद्धी और समझ के अनुसार होनी चाहिए ये भी चाहिए ये लोगों की स्वास्ते समझिया और आफसेक्ता के अनुरोप होने चाहिए उसके बाद हुआ है health education ये लोगों की स्वास्ते संबंदी समस्या क्या है उनकी क्या आवसेखता है उसके अनुरूप होना चाहिए तो इसके अंतर का सीजे correct answer रहेगा बच्चों इसके अंदर सीजे correct answer रहेगा ठीक है ना क्यूंकि कोई health education क्या उनकी प्रोबलम है उसके बारे में क्या करना उनको guidance करना उनको health education देना तो इस प्रकार से सीजे correct answer रहेगा नेक्स्ट बात करते हैं ग्रामिन लेवल पर स्वास्ते संदेशों के परशार्क में निम्ण प्रकार से कौन सी विदी का उफ्योग किया जा सकता है गावों के अंदर गावों के अंदर क्या किया जाता अभी ने कट पुद लिया डायलोग और उफ्योग सभी तो इसके अंदर डी जे correct answer रहेगा निम्ण में से information education और communication का सेत्र है परिवार नियोजन एम परिवार कलिया ये भी होता है व्यक्तिकत और परियावरनिय सवस्ता information education और communication का सेत्र है व्यक्तिकत और परियावरनिय सवस्ता संक्रामक बिमारियों की रोकता उफ्योग सभी निम्न में से information education और communication क्या है यह नहीं होगा यह नहीं होगए और परियावर्न स्व verdict रहेगा जैसे प्रस्ण हाईजिन रखना एंवार्मेंट को क्या रखना साफ सुतर है यह क्या है कि का communication का area है उसके बाद में next बताइए बच्चो निम्न में से स्वास्ते शिक्ता परतान करने का सबसे प्रसलित विदी है सबसे प्रसलित विदी क्या है lecture method ये भी होता है अभिनव role play ये भी होता है group discussion ये भी होता है परंतु panel discussion panel discussion है वो होता है सबसे जाला सबसे प्रसलित विदी है health education के या health education देने के लिए ठीक है ना panel discussion होता है वो important होता है ठीक है next बात करते हैं निम्न में से ग्रामिन और अनपड लोकों को स्वास्ते शिक्ता परतान करने का सबसे प्रभावी तरीका कौन सा होता है lecture method role play उसके बाद में group discussion और panel discussion इसके अंतरकत क्या राइट है इसके अंतरकत भी जो ग्रामिन सेत्रों के अंदर तो बच्चों होता है role play इसके अंतरकत क्या है C.E.J. करेक्ट आंसर रहेगा role play किया जाता है जीसे गाओं के अंदर नहीं जाते हैं कठ पूदली वाले उमेश गाओं के गंज नहीं आते हैं जीसे दोल बजाते हैं नासते हैं करते हैं तो फिर उसके बाद में नेम्ण में से स्वास्ते शिक्षा का सेत्र है टिका करन परिवार्नियों जन व्यक्तिकत और प्रियावर्निय सवस्ता संतुलित आर और उप्रयोग सभी अब देखेगा बच्चों ये वाला पेले वाला मैंने आपको बताया था नेम्ण में से स्वास्ते शिक्षा का नेम्ण में से हाँ ठीक है अब इसके अंतरगाद क्या है हेल्थ एजुकेशन का सेत्र का होगा इसके अंतरगाद व्यक्तिकत और प्रियावर्निय सवस्ता होता है परिवार्नियों जन टीका कान ये भी है बैलेंस डाइट ये भी है उफ्रोक सभी तो D.E. जे correct answer रहेगा निम्न मेंसे बड़ी संक्या में लोगों को स्वास्ते शिक्सा परदान करने के लिए कौन सी विदी का उप्योग नहीं किया जाता है बड़ी सेतर के अंदर जो lecture विदी होती है इसमें एक large payment पे सभी लोगों को नहीं बता सकते हैं तो ऐसी कंडिशन में जैसे टेलिवीजन है, इंटरनेट है, रेडियो है, सारी राच चलाओ सारी लोग सारी जितना network होगा वो तना फेलेगा परन्तु lecture matter के अंदर नहीं होगा तो ये इसके अंदर B.E.J. correct answer रहेगा उसके बाद में next बात करते हैं निम्न में से प्रामर्स के सिदान्त, principle of the counselling में सामिल है कैसा मिल है? इसके अंदर का देखेगा प्रामर्स ये तू सांती, भीड़ भार राइत, इस्तान का चैन करना चाहिए ये भी सही है, ये भी क्या है? ये राइट है उसके बाद में बात करते हैं काउंसलिंग पारम करने से पूरो प्रामर्स ग्राही को ये विश्वास दिलाना चाहिए कि उसकी समस्या का समाधान करने में सक्सम है प्रामर्स ग्राही की आफसेकता अनुसार दिया जाना चाहिए और उसके बाद में डी जे करेक्ट आंसर तो इसके अंतरकत जो counseling की जाती है, जो counselor होता है, जो counseling किसके बारे में बताया जाता है, क्या matter है, और जो counseling सुनने के लिए है, promise ग्राई है, उसको किस topic पे उसको जरूर थे, उसकी आफसेक्ता के अनुसा दिया जाता है, तो इसके अंतरकत D.E.J. Correct answer रहेगा, उसके बाद में न रोज़गा संबंधइय परामर्स यह भी जरूरी है यह भी जरूरी है तो डी यीजे क्रेंच आंसर रहे गा ठीक है नेक्स्ट बात करते है तो को संद रहे गए तो उसके बाद में नेक्स बात करते हैं देखिए गा निम्न में से केवल उफकरन का उदान है सुनने वाला किस कौन सा मेतर ऐसा है जिसे सुना नहीं देता है audio वीडियो नहीं वीडियोडियो नहीं audio तो इसके अंदर audio वाला कौन सा उपकरन है टेप रिकोर्डर तेली वीजन ये audio दोनों ही है फॉस्टर ये ज़ फॉस्टर तो only vision वाला रा उपर उसमें से कोई नहीं तो बच्चों इसके अंदर A is a right answer रहेगा A is a correct answer रहेगा उसके बाद में only vision वाला उफकरन कौन सा है जो only दिखता है जैसे मैं कहूं कि television के बारे में बात करें तो television एक audio भी है और video भी है चीक है न तो audio video add है तो इस condition में निमन में से जो देखने वाला है वो कौन सा है poster है बड़े-बड़े holder लिखा हुआ है नवस की शूब कामना है ऐसे से बड़े-बड़े holder लिखे हुए होते हैं ऐसे हाथ जोर करके तो यह poster होते हैं वहाँ पे देख सकते हैं उसके बाद में निमन में से केवल केवल सुनना और देखना उपकरण का उदार्ण है कौन सा है इसके अंदर टेलिवीजन है टीवी बोलते हैं जिसको टीवी C, C is a correct answer निमन में से स्वास्ते शिक्षा के implementation के दोरान जो audio-visual उफकरण में उप्योग में लेने वाला उप्योग का लाब क्या है जैसे क्या दे रहे हैं Health Education के दोरान Health Education दे रहे हैं उस condition में audio-visual aid है उसका क्या लाब है बताइए उसके अंतर कर देखो स्वास्ते शिक्षा को परभावी बना ये भी जरूरी है ये स्वास्ते शिक्षा को रूचिकर बनाता है ये भी जरूरी है स्वास्ते शिक्षा को इस्था ही बनाता है ये भी audio visual उपकरण के उप्यों किसे संबन्दी सिद्धान्त में सामिल नहीं है इनक्लूड नहीं है क्या नहीं है बताओ इसका चैन सुरोतवा के देखने और सुने की समता पर ध्यान लगते हुए करना चाहिए ये कीमती होने चाहिए नहीं ये कीमती नहीं होना ची है ये ऐसा कोई जरूरी नहीं है फिके न望 ये कोई जरूरी नहीं है तो इसका जो ये सामिल नहीं है भी जे करेक्टर आशे ठीके next बात करते हैं नीम्न में से प्रोजेक्टर audio visual उपकरण का उधाण है कौन सा इसके अंतर प्रोजेक्टर के अंदर क्या आएगा? पोस्टर नहीं, फ्लेस कार्ड नहीं, अंँद और और हेड प्रोजेक्टर मोडल्स, यह प्रोजेक्ट के अंदर audio और विजूल, जैसे project मोडल लगा दिया, ठीक है न? क्या लिका हूँ आया? निम्न में से project में audio visual उपकरण का उदान है models नहीं होगा audio visual का उदान है project के अंदर slide and overhead project एक slide लगा दिया और सामने overhead project लगा दिया जिसके अंदर audio visual दोनों ही होता है ठीक है ना बच्चों इसके अंदर क्या writer का अंसर रहेगा C is a correct answer रहेगा C is a correct answer रहेगा next बात करते हैं निम्न में से अंतराश्टिय लेवल पर स्वास्ते शिख्षा एजेंसी है कौन सा है इसके अंतरकर तो आप जानते है एक international level पर दो WSO होता है A is a correct answer WSO के बारे में जितना बोलूं वो कम है सारा सारा पढ़ना है WSO क्या है कहां पर उसकी स्थापना हुई WSO की क्या कितने member है ठीक है ना उसका क्या उसके function होते है सारा सारा पढ़ना बच्चो निम्न में से राश्टिय लेवल की स्वास्ते शिख्षा एजेंसी है कौन सा इसके अंतरकर क्या लिखा हुआ है एक राश्टिय लेवल की स्वास्ते शिख्षा एजेंसी है विश्व स्वास्ते संक्टर नहीं राज्य स्वास्ते और प्रिवार कल्यान संसा नहीं केंदरिय स्वास्ते शिख्षा ब्यूरो उप्रूप में से कोई नहीं तो इसके अंदर सीजे क्रेक्टर आंसर रहेगा निम्ड में से केंद्री स्वास्ते सिख्षा ब्यूरों के उदिशियों में सामिल है लोगों को स्वास्ते योजना और कारेकरमों के बाद में सिख्षा परदान करना हाँ स्वास्ते सिख्षा है तू कम्यूनिकेशन के साधर उपलव कराना जी स्वास्ते सिख्षा समदीर अनुसंदान संपर कराना तो इस प्रकार से बच्चों इसकी अंदर डी जे क्रेक्ट आंसर रहे जा नेक्स्ट बात करते हैं एक ओल्डर एक वैस को देनिक रूप से परसेंट जो खादिय पतार्तों में सामिल क्या है इसके अंदर कार्बो हाइड़ेट यूद खादिय पतार ठीक है ना तो इसके अंदर एजे क्रेक्ट आंसर रहेगा नेक्स्ट बात करते हैं निम्न में से कार्बो हाइड़ेट का उदान है अब कार्बो हाइडेट का क्या प्रोटीन का प्रोटीन के अंदर होता है एल्विमन उसके बाद में विटैमिन का जो एक्जाम्पल है वह एस्कोर्बिक एसीड ठीक है इसको एक बार थोड़ा सा देख लिजेगा यह बैसिक है इसके अंदर समझाने की ज्यादा जरूरत नहीं है निम्न में से बेसल मेटाबोलिक रेट जिसको बोलते है बी एमर को प्रभाविट करने वाले कारक है कौन है बताइए लिंग और उम्र येस थायरोक्सिन आर्मोन मनोवेग्यानिक परस्तियां और उप्रयोग सभी इसके अंदर डी जे राइट आंसर है निम्न में से वसा विल के विटामिन वाटर सॉलूबल का उदान है उसके बाद में जल में उसके बाद में क्या लिका हुआ है वाटर सॉलूबल विटामिन इसके अंदर रेटिनॉल नहीं थायमिन होता है ठीक है ना उसके बाद में एसकोर्विक एसिड ये भी होता है तो इसके अंदर थायमिन औ और ascorbic acid मतलब की B और C दोनों ही होता है तो D is a correct answer रहेंगे बच्चो विटामिन्स के बारे में अच्छे से आपको पढ़ना होगा कितने types होते हैं क्या-क्या प्रकार है क्या chemicals नेम होते हैं किस प्रकार से disease होती है क्या-क्या deficiency के अंदर symptom देखने को बिलते हैं ये सारी-सारी पढ़ के रखें इसके अंतरकत कोई भी कोशन आपको गलत नहीं करना next बात करें निम्न में से मानौव शरीर में सर्वादिक मात्रा में पाए जाना वाला खनीजलवन है केल्सियम ए डीओ के इंजर क्या पाय जाता है केल्सियम पाय के मानव सरीर में सर्वादिक मात्रा जाना वाला क्या है केल्सियम różके बार में एक शीशू की ऊड़ाद की द्यानिक आफ शेकता कितनी होती है एक in harbor है इसे के अंदर डाल दिजिए। इसको इसको के इंदर डाल दिजिए। एक ज़ाम के नंदर आता है। तुके बाद में एक एडल्स की प्लाटिन की डेनिक रिकोर्मेंट कितनी होती है। बताए। interrupt के अंदर 0.85 ग्राम 1.3 केजिए। वजन के अनुसार ठीक है तो यह आपको फ्रोटीन प्रोटीन जिसके अंतर कर पचास भी होता है ठीक है ना मिली ग्राम परन्तु यहां पर लिका हुआ 0.83 ग्राम पर ती किलो ग्राम तो इसके अंदर सब्सक्रा अनुसार में न्याफी नेक्सत बात करते हैं एक अडल्ट में वीटामीन सी की आफ़ event होती है कितनी वीटामीन सी की requirement होती है रहा है तो सी-छी नेरश जो रहे ुए होने वाला बीमारी है कौन सा आर में प्रोटीन की कमी से देखो बच्छो माल ल्यृट्रेशन के अंदर जिसके अंदर प्रोटीन एनर्जी माल नुट्रेशन इसके अंदर दो परकार की भीमारिया होती है एक तो सब्सक्कर कॉलिबी को और dobr कental प्रोटीन की कमी से होता है ये भी मैंने आपको माल नीट्रेशन के अंदर अच्छे से बताया हुआ है वहाँ से आप देख सकते हैं उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं निम्न में से भोजन पकाने का लाब है क्या लाब है भोजन एक डाइजेबल होगा पकाने के दोरा भोजन में रोग जनक सुक्षम जीवा नस्ट हो जाते हैं इसमें भोजन स्वादिष्ट बनता है उप्रोग सभी तो इसके अंतरकत बच्चों डीजे क्रेक्टांसर रहेगा है ना तो इसके अंदर क्या रहेगा डीजे क्रेक्टांसर इसके अंदर कर रहेगा डीजे क्रेक है इसके अंतर के बिजी तलना बोलिंग करना रोस्टिंग करना ये भी डी आंसर राइट रहेगा इसके बाद में खादे पदार्थ अप मिश्चना निरोदक अधी नियम कब पारिद हुआ बताइए इसके अंतर कर नाइंटीन फिप्टी फॉर के अंदर इसके अंदर जिसके अंतरक्त क्या हो रहा है काडियो वेस्कूलर बीमारी से ग्रस्थ है ठीक है ना इसके अंदर क्या है एई जे क्रेक्ट आंसर आप ये वाला उसके बाद में निम्ड में से अधी केलोरी युक्तार कैसे रोग्यों को दिया जाता है इसके अंदर माल नुट्रेशन वा हैं तो उनको अधी केलोरी दे सकते हैं तो डी इजे क्रेक्ट आंसर रहेगा उसके बाद में कम सोडियम युक्तार कैसे रोग्यों को दिया जाता है ठीक है इसके अंदर सोडियम क्या करता है बीपी बढ़ाता है ऐसी के अंदर हाइपर टेंशन वाले को नहीं दिया जाता ह युसके बाद में प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रेशन के दौरां दिया जाने वाले थेरेप्यटिटिक आर के संब्ड में सतेकतम है क्या सतेकतन है क्या दे रहें प्रोटीन एनरजी माल न्यूट्रेशन वाल्लक को शुरुवाति में jos 82ं2 قलोरी परति ग्राम से वजन उतना वजन हो उतना ग्राम प्रोटीन देते हैं जितना वन ग्राम वन केजी ठीक है उसके बादें बालों को दिये जाना वाला आर चुपाच से ओना चाहिए डी इजे क्रेक्ट आंसर नेक्स्ट बात करते हैं पेप्तिक अलसर से गर्षित रोग के आहर में निम्ण खादे पदात को सामिल नहीं करना चाहिए कौन सा इसके अंदर तेज चाय और कोपी सराब तले हुए खादे पदात हाँ D.E.J. क्रेक्ट आंसर इसके अंदर क्या रहेगा D.E.J. क्रेक्ट आंसर रहेगा कि नेक्स्ट बात करते हैं कि मिड़े मील प्रोग्राम की शुरुवात हुई थी 1961 सी इजे क्रेक्ट आंशर सी इजे क्रेक्ट आंशर इसके अंदर इंटेग्रेटेड चार्ड डवलोप्मेंट सर्विस जिसके मुख्य उदिस्य क्या है चे वर्ष्टे सोटे बच्चों को पोशन लेवल को उनन्त बनाना बच्चे की सव मुख्य विकास का आदार बनाना बाल विकास के लिए कारे कर रहे विभीन विबागों के मद्य परभा नाना है मैं पढ़ दूगा ठीक है तो इसके अंदर डीज recommended रहे गा आयोडिन अलपता विकार नियंतर to aa कार करन की क्स रोग से जब आयोडिन की कमी हो जाती है तो गेंगा नाम का रोग हो जाता है ए ही जे और रहेगा उसके बाद में राश्यी 2005 का हम पर इस्तत है बच्च कोशन थे मल्टिफल सोईस कोशन से पिसे तो जो बहुत सोटे कोशन थे और सरल थे ठीक है उसमें कुछ समझने का नहीं एक बार बच्चों लिख ले जो मैंने पीडिये ग्रूप के अंदर भेजा है और उसके बाद में इसको नौट कर ले पढ़ ले बस पढ़ना है ज्याद नहीं धन्यवर